हेरंबा मंदर रिपोर्ट्स के क्रम में हम आपको लिए चल रहे हैं हरुमान टेंपल ओफ न्यू यॉयॉक में जहां पर भक्तों ने हरुमान जी के पंचमकी स्वरूप का एक बरस प्रतिष्टा का पूरा होने पर जोटसब बनाया उसके बाद हमने थोड़ी सी बाक्षीत की जाना किस तरह से हरुमान जी की क्रपा का अनुभव होता है उन्हें और भक्तों की बात सुनते हुए इस स्थान के स्पंदनों से जुड़ते हुए उस क्रपा का कुछ अन्शाब तक पहुंचे और आपके लिए कल्यान का पत प्रशस्त हो अचे अनुभव हमान जी की तरणों में प्रख्णा के साथ प्रसुत है है रंबा मंदर रिपोर्ट करम में हरुमान टेंपल और न्यू यॉर्क मंगल मूरति मारू तिनंदन सकल अमंगल मूला निकंदन आज बहुत हर्ष और पुलाष का दिन है हमारे हनुवान मंदिर ऑफ नियॉर्क पेलिए आज हमने हमारे यहां एक वर्ष हो गया हनुआ जी को तो आज बड़ी धूम धाम से हमने हनुआ जी का महस्व किया है और जितने भी भक्त आये हैं बड़े आनंद में हुए क्योंकि आज भजन किर्टन के साथ भगवान का सिंगार किया गया और आज भगवान कितने लग यहां पर देख सकते हैं हम हनुआ जी के सेवादारा मेरा नाम सुल्तान राना है और हमारी माह हैं अमीतामिंज बड़ी हनुआ जी की भक्त हैं और हम सबने आज बिल करके हनुआ जी के स्री चरणों में भजन खिर्तन किया है और सभी लोगों के साथ मिल करके हनुआ जी के चरणों में आज हमने अर आजिनि औरुक वड идет कर एक प्रम जोड़िव स्री रám जे जे राम जोड़ निर्शी पहनुमांद तो थे यह व neutrी एति रान कृष्टेप कर दो tą आमान दादा हॉर है है इस चिरन जी एनिवर यू से आये हनमान जी विराजिये कथा करूं तो वो आ ही जाते है तो आज बहुत मजा आया पंच्पु की हनमान जी का प्रांपतिस्ता हुई अभिषेक हुआ तक्तम हुआ और आरती बजन or इतने सारे लोग आए तो बहुत खुश हुई और हनमान जी तो हमारे लिए हमारे लिए छो चोटे हनमान जी दो हम्हेर के हम्हेरे घर है इसको ар हनुमान जी आए एक साल हो गया जो बाइब्रेशन जो पूजा से तप से यहां पर बाइब्रेशन हो रही है जो मैंने फिलिंग की है और ऐसे ही बढ़ती जाएगी जैसे आज हमेशा हनुमान जी का जो अभिशेक करते हैं भजन कीरतन होते हैं और जो पूजा की पदती जिस पूजा करते हैं वो एक सरहनिय है धन्यवाद मेर नाम सप्रकाश्यर्मा है आपका बहल बोला है My name is Ashit Chavra, मेरे साथ आज करिश्मा हुआ I was sitting at home, my children called Dr. Arun and his wife, my daughter, that he got hurt in the golf course and his knee was broken, he might need surgery and all that So I just spontaneously said, why don't you remember Hanuman, you won't need the surgery, you won't need anything, only little lesion hoga And it happened, I said, मैं Hanumanji, को लड़ू खिला किया हूं So I, बडे दिनों के बाद मैं ये मंदर मैं जानती हूं, I've never been here So I came and I brought laddus and little check and I had the puja done with Sanjeev Ji, it's great So I am taking the Prashad bath, I hope they start believing in it and this is what happens when you have really good faith, things happen to you great So he doesn't need surgery, he only has a little ligament torn, hopefully Hanumanji will take care of it And this, I know Aisha Ji, they are great people, this great family and Sanjeev Ji, they are really devoted and I would love to come here I just can't come too much because of health reason, other reason, so anyway, from now on I'll be visiting Thank you Hanumanji and thanks to you, this is really, if you believe, if you have faith, things happen, it happened to me I have fun now, I can't, it can't stand for a place Administrator who came and said to come झाल